Hello and Jai Hind student, welcome once again to your own channel Sir Tarun Rupani. और ये चैनल आपका अपना चैनल है और क्लास टेंथ ICSE के सारे सब्जेक्ट्स, यस सारे subjects, English, Hindi, maths, physics, chemistry, biology, commerce, economics, हाँ ये सब मैंने कवर कर रखा है। यकीन नहीं हो रहा है तो ट्राई करके जरूर देख लो डियर फ्रेंड्स। जी चैप्टर का नाम लिखो अपने सिलेबस में से और टाइप करो आगे बाय Sir Tarun Rupani. जी हाँ, ट्राई नहीं किया है तो मेरे कहने पर एक बार जरूर ट्राई करना। और अभी हम बिगिन करने जा रहे हैं आप लोग के लिए commercial application का एक important chapter, bank and banking. Ji banking क्या है, बैंक क्या है, पहले जानेंगे और फिर समझेंगे इसको एंटायर चैप्टर को। तो बैंक, सर हम लोग तो जानते हैं बैंक क्या होता है। बैंक एक ऐसी जगह होती है, एक ऐसी बिल्डिंग होती है जहां पे लोग जाते हैं, पैसा जमा करते हैं या बैंक से पैसा निकाल के ले आते हैं। क्या ये बैंक है? जी हाँ, you are absolutely right. Bank is an institution which accepts deposit for the purpose of lending और इन्वेस्टमेंट्स। तो सर बस इतना ही नहीं, आइए इसको थोड़ा डिटेल में समझेंगे, जो आपके सिलेबस में है उसको समझेंगे। और इसके लिए मैं करना पड़ेगा मुझे अपने आप को थोड़ा सा छोटा, और ये हमने आपके लिए नोट्स बना दिए। तो बैंक क्या है पहले जाने, बैंक क्या है फिर banking. तो बैंक एक इंस्टीट्यूशन है, बैंक एक कंपनी है, जो बोलिए बात एक ही है। तो बैंक क्या है? बैंक एक कंपनी है विच कलेक्ट्स मनी करती है from the public in the form of deposits and lend the same to the borrowers. तो दो लोगों के बीच में लिंक का काम कर रही है। किन दो लोगों के बीच में बैंक क्या काम कर रही है? हाँ, दो तरह के लोग हैं। एक जिनके पास पैसे हैं, हम लोग इनको कहते हैं आम जनता, पब्लिक जी, जिसमें मैं और आप भी हैं। और एक है वो जिनको पैसों की ज़रूरत है, जिन्हें हम कह सकते हैं बोरोवर्स, जिनको हम कहते हैं फर्म्स, ज़्यादातर फर्म्स, बिजनेस या बिजनेस हाउसेज। तो पब्लिक पैसा जमा करती है बैंकों में और बैंक इन बोरोवर्स को, जी इन बोरोवर्स को लेंड कर देती है। बैंक इनसे ब्याज लेती है और वह ब्याज फिर हमें दे देती है। हो गया सिंपल, बड़ा सिंपल है सर ये तो। तो जी हाँ, बैंक एक इंस्टीट्यूशन है जो प्रोवाइड करती है, पैसे को सेफ रखने में मदद करती है, लेंडिंग करती है, ट्रांसफर ऑफ मनी करती है। अच्छा, बैंक शब्द आया कहां से, अभी तक कंफ्यूजन है। तो कुछ लोगों का मानना है कि बैंक जो है वो बैंक्यू वर्ड से बनाया गया है, जी B A N Q U E, जिसका मतलब है बेंच। सर ये कहां से आया वर्ड? तो इसकी कहानी है पीछे। हाँ, अर्लियर डेज में यूरोप में जो मनी लेंडर्स होते थे वो एक बेंच पर, हाँ वो एक बड़े से टेबल पर, बेंच होता है ना टेबल, उस बड़े से टेबल पे कॉइन्स ऑफ डिफरेंट कंट्रीज एक जगह रख देते थे एक बड़ा सा टेबल होता था जी, उस पर अलग अलग करेंसीज को, यस, अलग अलग कंट्री की करेंसीज को, जैसे डॉलर हो गया जी, जैसे डॉलर हो गया जी, दूसरे उसके बगल में हाँ पाउंड हो गया जी, ये रहा पाउंड हो गया, तो कहीं रुपीज़ हो गया, सबको क्या करते थे हम लोग एक जगह है, यस मैं अलग अलग करेंसीज का एग्जांपल देके समझा रहा हूँ, एक जगह मनी लेंडर रख देते थे और फिर क्या करता था, यहाँ पे उससे वो लेंडिंग करते थे इसी बेंच से, हाँ B E N C H, इसी बेंच से वो करते थे। एक बड़ा सा टेबल होता था, हाँ, और यहीं से मनी एक्सचेंज करते थे, कन्वर्ट भी करते थे। और कुछ लोगों का मानना है कि जो बैंक वर्ड है वो इटालियन वर्ड बैंको से बनाया गया है जी। बैंकों का मतलब है जॉइंट स्टॉक फंड्स, लोगों द्वारा क्या करना, फंड्स एकत्रित करना, जब ये इकट्ठा हो जाएगा एक जगह, अब इसके बाद उसको लेंड करना। तो दोनों ही यस वर्जन्स हैं, दोनों ही सोच है। आइए एक डेफिनेशन देख लेते हैं। द बैंकर्स बिजनेस, अर्थात बैंक का business, is to take the debts of the other people to offer his own in exchange and thereby create money. तो अल्टीमेटली बैंक क्या करती है, लेंडिंग करती है, मनी क्रिएट करती है, बाजार में पैसे की रचना करती है। क्या बात है, चलो क्लियर, आगे बढ़ जाते हैं। बैंक तो आप जान गए हैं, अब हम जानेंगे types of bank. Types of bank में सबसे पहले स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे रिजर्व बैंक, सेंट्रल बैंक। हर देश में एक होती है, हर देश में एक एपेक्स बैंक होती है जिसको हम कहते हैं टॉप मोस्ट बैंक होती है। हाँ, ये बैंकों की बैंक होती है, गवर्नमेंट की बैंक होती है जी, टॉप में है ना, सबसे ऊंचा है ना, इसलिए दूसरी बैंकों को सुपरवाइज करती है, कंट्रोल करती है। पूरे देश के banking सिस्टम इसकी मुट्ठी में है जी। It controls money and credit in a country. पूरे देश का मनी सप्लाई, पूरे देश का लोन सिस्टम इसके अंडर में है, वो भी गवर्नमेंट के साथ मिलके करती है। आप जानते हैं हमारे देश की सेंट्रल बैंक का नाम क्या है? ओ ओ स्क्रीन पे आपने फोटो देख लिया, यस, इमेज से आप पहचान गए हैं। तो सेंट्रल बैंक क्योंकि एक ही होती है, हर देश में जरूर होती है और एक ही होती है, और हमारे देश में इसका नाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। क्या करती है सेंट्रल बैंक? क्योंकि सेंट्रल पोजीशन होती है, अर्थात बैंकों में सबसे बीच पे, सबके सेंटर में है, इसीलिए नाम है सेंट्रल बैंक। हर देश में मैंने बताया जो भी करेंसी कॉइन्स प्रिंट हो रहे हैं उस पर आप देखेंगे टॉप पे लिखा मिलेगा उस देश की सेंट्रल बैंक। हमारे देश की central bank Reserve Bank of India है। और अमेरिका की अगर मुझसे पूछोगे, हाँ अमेरिका में डॉलर छपता है, उनकी बैंक में लिखा होगा, यस, उनके डॉलर के ऊपर लिखा होगा फेडरल रिजर्व बैंक। तो हर देश में अपनी अपनी क्या है, कहना चाहता हूं कमर्शियल बैंक से। आइए सेंट्रल बैंक के बाद अगली सेकंड टाइप ऑफ बैंक जानने जा रहे हैं, कमर्शियल बैंक। कमर्शियल मतलब जो बैंक्स आम जनता के लिए, आपके मेरे लिए है। क्या सेंट्रल बैंक में आप अकाउंट खुलवा सकते हैं? हाँ, तुम खुलवा सकते हो? जी नहीं, एकदम नहीं। पर क्या सेंट्रल बैंक में हमारी स्टेट गवर्नमेंट अकाउंट खुला सकती है? सेंट्रल गवर्नमेंट अकाउंट खुला सकती है? जी हाँ। तो वो गवर्नमेंट की बैंक है, बैंकर्स की बैंक है, समझ गए ना? तो उन बैंकों का, जी, जिन बैंकों में मैं और आप जमा करने जाते हैं, उन बैंकों का नाम क्या है? जी, उसी बैंक को कहते हैं कमर्शियल बैंक। जी, कमर्शियल बैंक एक ऐसी इंस्टीट्यूशन है जो पब्लिक से पैसा एक्सेप्ट करती है और लोन के रूप में बिजनेसमैन्स और अदर्स को प्रोवाइड करती है। सबसे कॉमन तरीका आप जानते ही हैं आजकल बैंकों का यही है। हमारे देश की सबसे बड़ी पब्लिक बैंक जो है वो है State Bank of India. Short form में आप इसको एस बी आई के नाम से जानते हैं। हाँ, ये हमारे देश की लार्जेस्ट कमर्शियल बैंक है। कमर्शियल क्यों नाम दिया गया है सर? क्योंकि यह बैंक आम जनता की बैंक है और यह कमर्शियल बैंक्स जो होती हैं, जी, ये जो कमर्शियल बैंक्स होती हैं, इनका मेन मकसद प्रॉफिट मेकिंग करना होता है। इसीलिए इनको कहते हैं क्या? कमर्शियल बैंक। प्रॉफिट कमाने के लिए है, हाँ, किसी की मदद या खैरात बांटने के लिए नहीं है, अपनी मदद करने के लिए। अब कमर्शियल बैंक्स भी इंडिया में तीन टाइप की हैं। एक पब्लिक सेक्टर है जिसको ओन एंड कंट्रोल गवर्नमेंट करती है, जैसे आपने जाना यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, जैसे अभी एक एग्जांपल हम लोग डिस्कस कर रहे थे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। क्या आपने पंजाब नेशनल बैंक नाम सुना है? जी, पीएनबी नाम सुना है, जरूर सुना होगा। बैंक ऑफ बड़ौदा नाम सुना होगा, शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं बीओबी। ये सब पब्लिक सेक्टर बैंक है। अब आता है प्राइवेट सेक्टर बैंक, ये भी कमर्शियल बैंक होती हैं, बट इनको own and control private businessmans करते हैं। जी, कोई बड़ी प्राइवेट फर्म है जो उसको चला रही है, बिजनेसमैन है, जैसे ICICI बैंक, जरूर नाम सुना होगा। एचडीएफसी आपको तो मालूम ही होगा, इस समय लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक यही चल रही है। हाँ, नहीं मालूम है तो मैंने आपको एक हिंट दे दिया। जी, लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक इस समय है एचडीएफसी। क्या आप मुझे दो प्राइवेट सेक्टर बैंक का नाम दे पाएंगे? हाँ, हो सकता है आप जरूर जानते होंगे, नहीं जानते हैं तो गूगल करिए, पर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, मुझे बेसब्री से इंतजार होगा two private sector commercial banks का आपकी तरफ से। और जानते हैं जी, फॉरेन बैंक्स भी हमारे देश में, सिटी बैंक नाम सुना है, शायद सुना होगा, यस, बड़े शहरों में, मेट्रो सिटीज में तो ये आ चुकी हैं। अमेरिकन एक्सप्रेस बैंक या ए बी एन एमरो, जी मैंने एक और नाम दे दिया ए बी एन एमरो। ये सब फॉरेन कंट्री द्वारा ओन्ड बैंक्स है, फॉरेन की बैंकों का ब्रांच है इंडिया में।
जी, सिटी बैंक या स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक, ये भी बड़ा कॉमन नाम है, मैं लिख दे रहा हूं आप लोगों के लिए ये भी नाम, ये सब क्योंकि इन बैंक का मालिक, इन बैंक को ओन करती है कोई प्राइवेट फर्म जो कि फॉरेन में है, जो own and manage by the foreign company हो रही है, इसीलिए मैंने लिख दिया आखिरी नाम स्टैंडर्ड चार्टर्ड। जी, इंडिया में बहुत तेजी से ये फैल रही है ये स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक, पर ये मैंने जो तीनों चारों एग्जाम्पल दिए ये सब फॉरेन बैंक्स हैं। आइए अब एक और टाइप की बैंक के बारे में जानें जिनको हम कहते हैं इंडस्ट्रियल बैंक। तो इंडस्ट्री के लिए बैंक, हाँ, क्योंकि मेरी और आपकी रिक्वायरमेंट जो है वो बहुत स्मॉल अमाउंट की होगी, पर इंडस्ट्री तो बहुत बड़े काम में करती है ना। हाँ, उनको फंड्स भी बहुत बड़े अमाउंट का चाहिए होता है और लॉन्ग पीरियड के लिए चाहिए होता है, इसीलिए इसको कई बार स्पेशलाइज्ड बैंक भी बोलते हैं। जी, इनका एक स्पेशल नाम है स्पेशलाइज्ड बैंक या डेवलपमेंट बैंक। जी, क्योंकि इनका मेन मकसद है सिर्फ फंड नहीं देती है ये, सिर्फ पैसे नहीं देती है, ये हेल्प करती है इकोनॉमी को डेवलप करने में। हाँ, ये फंड के साथ, पैसों के साथ मैनेजरियल असिस्टेंस देती है, टेक्निकल असिस्टेंस देती है, और वो भी लॉन्ग टर्म के लिए फाइनेंस देती है। इसका मतलब है अगर आप कमर्शियल बैंक में जाएंगे, स्टेट बैंक में जाएंगे और कहेंगे मुझे 20 साल का इंडस्ट्रियल लोन दे दो, तो वो नहीं दे पाएगी। पर आप इनके पास पहुंचेंगे जिनका काम ही इंडस्ट्री को लोन देना है, और वो भी सिर्फ लोन नहीं देते हैं, आपको टेक्निकल मदद करते हैं। जैसे आपको पता करना है कि कौन सी मशीन्स आपकी इंडस्ट्री के लिए फेवरेबल है, वो मशीन्स कहां मिलेंगी ये आपको बता देंगे, और आपके मैनेजमेंट को कैसे, आपको बिजनेस को कैसे मैनेज करना है, कैसे आप अपने अपने रॉ मटेरियल मंगवाएंगे, कैसे अपने कारोबार को फैलाएंगे, ये मैनेजरियल भी हेल्प देते हैं। तो सिर्फ पैसा नहीं देते हैं, इसीलिए इनका एक और नाम मैंने बताया स्पेशलाइज्ड या डेवलपमेंट बैंक। हमारे देश में IFCI या IDBI, ये एक बहुत ही पॉपुलर नाम है, आपने तो शायद देखा भी होगा, इस सिंबल को तो पहचान रहे होंगे। तो ये है हमारे देश की डेवलपमेंट बैंक्स, इंडस्ट्रियों के लिए काम करने वाली बैंक्स। समझ गए ना? मतलब आपको लोन नहीं देगी, रिलायंस इंडस्ट्री को लोन चाहिए तो वो पहुंचेगा किनके पास? यस, IDBI के पास। अब आते हैं एक्सचेंज बैंक। एक्सचेंज बैंक जी, ये वो कमर्शियल बैंक्स हैं जिनका मेन मकसद होता है फॉरेन ट्रेड को फाइनेंस करना, अर्थात जो लोग एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं, हाँ, जो देश के अंदर नहीं देश के बाहर, जो एक्सपोर्ट या इंपोर्ट, एक्सपोर्ट मतलब होता है selling to the foreign country, और इंपोर्ट तो इसका ठीक उल्टा होता है, buying from the foreign country. तो एक्सपोर्ट या इंपोर्ट करने वाले फॉरेन बिजनेसमैन को ये हेल्प करती है, उनको फंड्स देती है। तो क्या-क्या सर्विस देती है? फॉरेन बिल्स ऑफ एक्सचेंज को डिस्काउंट करती है, फॉरेन ट्रेड को फाइनेंस अर्थात लोन देती है, फाइनेंसिंग मतलब होता है लोन देना।
ठीक है। और डिस्काउंटिंग भी एक तरह का लोनिंग ही होता है, ठीक है, पर आपके बिल्स पे लोन देना आपको। और क्या करता है? फॉरेन रेमिटेंस। रेमिटेंस मतलब होता है पैसा सेंड कराना या मंगवाना। सेंड, सेंड विदेश में पूंजी भिजवाना है आपको, पैसा फॉरेन भिजवाना है, डॉलर भिजवाने हैं अमेरिका में, तो कौन भेजेगा? फॉरेन एक्सचेंज बैंक भेजेगी। Buying and selling of gold and silver भी करती है। इनका सबसे पॉपुलर नाम है एग्जिम बैंक। हमारे देश की ये गवर्नमेंट की बैंक है। यस, एग्जिम फुल फॉर्म में ही नाम छुपा हुआ है। एक्स मतलब एक्सपोर्ट, इम मतलब इंपोर्ट, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक। ये रहा एक एग्जाम्पल एग्जिम बैंक का, एक्सचेंज बैंक। आइए अब एक और टाइप की बैंक के बारे में जानें जो कि आपके मेरे लिए है। <laughs> अगर शर्त एक ही है, अगर आप क्या हो, फार्मर हो, अगर आप खेती बाड़ी करते हो, एग्रीकल्चर से जुड़ा काम करते हो, तो आपके लिए ये बैंक है एग्रीकल्चर बैंक। सर ये कैसी बैंक होती है? ये भी लॉन्ग टर्म फाइनेंस देती है, लोन्स देती है, बट, बट इंडस्ट्री को नहीं, याद रखिएगा, किसानों को देती है, एग्रीकल्चर सेक्टर के लोगों को देती है। पहले इसका नाम लैंड मॉर्टगेज बैंक हुआ करता था। क्यों? लैंड मॉर्टगेज का मतलब क्या होता है? लैंड को गिरवी कर दो। जी मैं हिंदी वर्ड लिख दे रहा हूं ताकि आप भूलेंगे नहीं। जी गिरवी करना जानते हैं ना क्या होता है? लैंड को एज अ सिक्योरिटी जमा कर दो तब आपको लोन मिलेगा। मैं लिख दिया गिरवी, अब नहीं भूलोगे। तो लोग नहीं लेते थे, डरते थे फार्मर्स, क्योंकि लोन देंगे तो आपको लोन लेने से पहले जमीन को मॉर्टगेज करना पड़ेगा। तो किसान तो अपनी जमीन से बहुत प्यार करता है, वो हम जमीन नहीं देंगे आपको भैया बैंकों को, तो इसीलिए बाद में इसका नाम चेंज कर दिया गया और इसका नाम कर दिया गया एग्रीकल्चर बैंक। तो ये शॉर्ट टर्म क्रेडिट भी देती है, क्रेडिट सी, हाँ शॉर्ट टर्म क्रेडिट देती है किसानों को, रीजनल रूरल बैंक्स के रूप में, कोऑपरेटिव बैंक्स के रूप में, कमर्शियल बैंक्स के रूप में। और नाबार्ड इनका बाप है। ओहो, कभी नहीं भूलोगे आप। जी सही सुना आपने, नाबार्ड इन सब का, एग्रीकल्चर के सारी बैंकों का बाप है नाबार्ड। जैसे हमारे पूरे banking सिस्टम का बाप है RBI, reserve bank of India, central bank, वैसे ही एग्रीकल्चर बैंक का जो टॉप मोस्ट है वो नाबार्ड है। नाबार्ड का तो मैंने आपके लिए इमेज भी लगा रखा है। देखिए हाथ में, यस, किसानों को संभाल कर रखा है, खेती वाले सिस्टम को हाथ में संभाल कर रखा है। तो नाबार्ड क्या करती है? फैसिलिटेट्स करती है उन सारी बैंकों को जो लोन्स देते हैं एग्रीकल्चरिस्ट को, अर्थात फार्मर्स को लोन देने वाली ऑर्गेनाइजेशंस को अगर लोन चाहिए होगा तो उनको आना पड़ेगा, जी उनको आना पड़ेगा नाबार्ड के पास। तो नाबार्ड क्या करती है? एग्रीकल्चर सेक्टर की टॉप मोस्ट बैंक है। वो बैंक्स जो फार्मर्स को लोन दे रही थी, उनको फंड्स चाहिए होगा तो वो नाबार्ड के पास पहुंचेंगे। अब आते हैं अगले टाइप ऑफ बैंक के बारे में, जो आम जनता की बैंक है, कोऑपरेशन के प्रिंसिपल से चलाए जाने वाली बैंक है। जी आपने सही सुना, कोऑपरेशन के प्रिंसिपल से। यस, अगर बहुत सारे लोग मिल करके हाँ एक कोऑपरेटिव सोसाइटी बना दें और उसको रजिस्टर करा ले गवर्नमेंट के पास। हाँ, कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाने के लिए मिनिमम दस आदमी चाहिए होते हैं, मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है। तो मिनिमम दस लोग, एक एग्जांपल से समझाऊं, आपके यस आपके एरिया में दस लोगों ने मिल करके, दस एडल्ट लोगों ने, हाँ दस पीपल लोगों ने मिल करके एक सोसाइटी बनाई और उसका नाम दे दिया, अपने मन से मैं नाम दे रहा हूं, महमूरगंज कोऑपरेटिव बैंक, ठीक, वाराणसी कोऑपरेटिव बैंक, चलो। और अब इन्होंने क्या किया, घर घर जाकर के सबको मेंबर बनाया, सबसे एक फीस ले ली कि चलो भैया एक हजार रुपया दे दो। अगर एक हजार भी मेंबर हो गए और हर से एक हजार मिला तो आपके पास तो दस लाख इकट्ठा हो गया, अब बांटो लोन। तो ये कोऑपरेटिव बैंक क्या करती है, थ्रिफ्ट Savings कराती है अपने मेंबर्स को और अपने ही मेंबर्स को यस लोन दे देती है, ठीक है ना, कोऑपरेटिव बैंक्स। अब आता है दूसरी type of bank, post office saving bank. सरकार ने जितने भी पोस्ट ऑफिस से जिनका काम था पहले डाक, यस मेल्स रिसीव करना, सेंड करना, अब आप जानते ही आजकल पोस्ट ऑफिस तो इतना ज्यादा काम कर नहीं रहे, ईमेल का जमाना है, कौन चिट्ठियां लिख रहा है भाई, कौन ईमेल सॉरी चिट्ठियों को लिख रहा है, तो ईमेल भी धीरे धीरे वैसे कम हो रहे हैं व्हाट्सएप के आने से। यस, तो लोग अब क्या कर रहे हैं, बैंकों को, गवर्नमेंट ने इन बैंक, इन पोस्ट ऑफिस को बैंक में कन्वर्ट कर दिया है। ये पब्लिक से डिपॉजिट ले सकती हैं, लोन्स देती नहीं है, याद रखिएगा, लोन्स नहीं ग्रांट करती हैं पोस्ट ऑफिस बैंक्स। आपके ही पोस्ट ऑफिस आपके घर के पास में है, ये स्मॉल Savings लोगों का एक्सेप्ट करता है। ये लोगों के अंदर हैबिट ऑफ थ्रिफ्ट, थ्रिफ्ट मतलब होता है बचत की आदत पैदा करता है। इसका मेन मकसद है लोगों को क्या करना है, बचत पैदा करना, हाँ, ताकि लोग क्या करें, पैसा सेविंग करना सीख जाए। हाउस वाइफ्स, स्टूडेंट्स, कोई भी जाकर के अकाउंट खोल सकता है और पैसे सेव कर सकता है। याद रखिएगा, लोन नहीं देगा आपको, ये चेकबुक भी नहीं देता है, वैसे मैं बता देता हूं। अब आते हैं इंडिजिनस बैंक। ये कौन होता है, कोई बैंक होता है क्या? जी नहीं, जो ज्यादातर गांव में या सेमी अर्बन एरिया में जो महाजन होते हैं, नहीं नहीं मनी लेंडर होते हैं, अरे नहीं नहीं साहूकार होते हैं, सब एक ही मतलब है, ठीक है। तो ये जो मनी लेंडर, महाजन, साहूकार हैं, ये लोग खुद इंडिविजुअली बैंक का काम करते हैं। हाँ, ये किसी को भी लोन दे देते हैं, उनकी हुंडीज को डिस्काउंट, उनके बिल्स को डिस्काउंट कर देते हैं, बट सबसे बड़ी बुराई क्या है, ये किसान को लूट लेते हैं। They charge a very high rate of interest. ये रहा इस सीन में, देखिए इस किसान के साथ क्या हो रहा है। इस किसान ने दिया ये था, देखिए लिया इतना था, और दे इतना रहा है, समझ रहे हैं ना, और साथ में अपना घर भी। यस, तो मनी लेंडर्स, साहू, साहूकार, श्रॉफ्स, ये सब इंडिजिनस मनी लेंडर्स होते हैं। ये अक्सर क्या करते हैं, क्योंकि ये किसी के अंडर में काम करते नहीं, आरबीआई का रूल्स फॉलो नहीं करते हैं, इनके पास कोई गाइडलाइंस नहीं होती है, ये अपनी मन मर्जी से high rate of interest charge करते हैं और फार्मर्स को लूट लेते हैं, बर्बाद कर देते हैं, एक्सप्लॉइट कर देते हैं। चलो, सेंट्रल बैंक मतलब हमारे देश की सेंट्रल बैंक, रिजर्व बैंक क्या करती है? सेंट्रल बैंक आप जानते हैं हमारे देश की सेंट्रल बैंक का हेड ऑफिस कहां पर है? जी, न्यू मुंबई, नवी मुंबई। जी, सेंट्रल बैंक, इसीलिए कई बार मुंबई को, हाँ मुंबई को कमर्शियल कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा गया है, इसीलिए। तो चलिए फंक्शंस जानते हैं हमारी रिजर्व बैंक का। सबसे पहला है कॉइन्स, सॉरी करेंसीज इशू करना। तो हमारे देश में टू रुपीज से लेकर, ध्यान से सुनिएगा, टू रुपीज से लेकर के टू थाउजेंड तक के सारे नोट आरबीआई छापती है। टू से टू थाउजेंड के सारे नोट्स, यस नोट्स यही छापती है। क्यों? क्योंकि इसके पास मोनोपोली ऑफ नोट इशू है। जी, मोनोपोली अर्थात विशेषाधिकार, एकाधिकार, किसी और के पास पावर नहीं है। और पब्लिक का विश्वास जीतने के लिए, पब्लिक का कॉन्फिडेंस पाने के लिए ये जो नोट छापे जाते हैं, जिनको पेपर करेंसी कहते हैं, इसके अगेंस्ट में वो गोल्ड और सिल्वर को क्या करती है, पहले रिजर्व रख लेती है, उसके बाद इशू करती है। एक एग्जाम्पल के रूप में अगर वन थाउजेंड करोड़ का नया नोट्स इशू करना है तो रिजर्व बैंक पहले वन थाउजेंड का क्या करती है, गोल्ड मार्केट से परचेस करके रख लेती है। जी हाँ, आपने शायद नहीं जाना था ये वाली बात। आप सोचे बड़ा आसान है, बस बटन दबाओ और नोट निकालो। जी नहीं, इतना आसान नहीं है। पहले उतने का आपको क्या करना पड़ेगा, गोल्ड या सिल्वर, और कभी-कभी तो फॉरेन करेंसी उतने का पहले रिजर्व में रखना पड़ेगा, तब नए नोट छापने पड़ेंगे। इसीलिए नोट छापना इतना आसान नहीं है। तो नोट छापती है इसका मतलब। और आप तो देखे ही हैं, सारे करेंसी में है। और आपसे क्वेश्चन पूछूं कि आप जानते हैं कौन हमारे देश में कॉइन्स इशू करता है? ये भी क्वेश्चन बहुत सिंपल है, बट मैं चाहूंगा कि आप मुझे इसका जवाब दें। यस, गूगल कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, पर मुझे हमेशा इंतजार रहेगा मेरे Superstars का। जी याद रखिएगा, मैं एक रिक्वेस्ट बीच में ही कर लूं, हाँ इसको ब्रेक करके बीच में एक रिक्वेस्ट कर लूं, क्योंकि ये मैसेज मेरा देना आपको ज़्यादा जरूरी होगा। हाँ, अगर आपको लगता है कि कॉमर्स, जी कमर्शियल एप्लीकेशंस पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत कम है, और मैं वीडियो जो बना रहा हूं सिर्फ और सिर्फ मेरे Superstars के लिए बना रहा हूं, पर मेरी एक रिक्वेस्ट है, प्लीज इस वीडियोस को अपने और क्लासमेट्स फ्रेंड्स को शेयर करिए, ताकि मैं जो व्यू है मेरे बढ़े और मैं यस मोटिवेट हो पाऊं बनाने के लिए। क्योंकि जब लोग देखते नहीं है और आप यस मैं जब वीडियोस बना रहा हूं या कोई भी वीडियो बना रहा है और कंटेंट बनाने के बाद, हार्डवर्क के बाद यस व्यू नहीं आते हैं, तो यू फील डिसहार्टेंड।
आई होप मेरे इस पॉइंट से आप सहमत होंगे और प्लीज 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 अपने क्लासमेट्स फ्रेंड्स को भी इस वीडियो लिंक को जरूर शेयर करिए। यस, ताकि मैं मोटिवेटेड रहूं और आपके लिए और बेटर, बेहतरीन से बेहतरीन वीडियोस बना पाऊं और कंटेंट पे कंटेंट आपको दे पाऊं। चलिए, मुझे उम्मीद है कि आप ऐसा जरूर करेंगे। तब तक मैं वापस मैसेज के बाद, इस शॉर्ट मैसेज के बाद बिगिन करता हूं। तो चलिए जानते हैं दूसरा फंक्शन कमर्शियल, सेंट्रल बैंक का। तो central bank bank to the government भी है। तो मैंने कहा जैसे मैं और आप अकाउंट खोलते हैं और अकाउंट खोलने के लिए जाते हैं कहां पर, जी मैं आप अकाउंट खोलने के लिए जाते हैं कमर्शियल बैंक्स के पास, है ना। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का अकाउंट कहां खुला हुआ है? जी मोदी जी का अकाउंट कहां खुला हुआ है? हाँ, मोदी जी का पर्सनल नहीं, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का तो बैंकर है सेंट्रल गवर्नमेंट की ये आरबीआई, एजेंट भी है और एडवाइजर भी है। बैंक के रूप में क्या करती है आरबीआई जो है वो बैंक के रूप में सरकार का पैसा रिसीव करती है और सरकार के बिहाफ पे पेमेंट भी करती है, और तो और सरकार को वो एडवाइस भी देती है, सलाह देती है, यस गाइड्स देती है कि कैसे आप बजट बनाइए, किस तरीके से फाइनेंस को स्पेंड करिए। बैंकों के लिए भी यही क्या है, यस यही रूल अप्लाई करती है सारी बैंक्स। मैंने और आपने अकाउंट खोला कमर्शियल बैंक ने, कमर्शियल बैंक ने अपना अकाउंट खोला रिजर्व बैंक के पास, सेंट्रल बैंक के पास। तो central bank act as a banks to all commercial banks. देखा ना, तो सेंट्रल बैंक्स, सेंट्रल बैंक क्या करती है, इन कमर्शियल बैंक्स को लोन देती है, इनके बिल्स को डिस्काउंट करती है। इसका मतलब है आपकी बैंक, जी हां आपकी बैंक, जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, आपकी बैंक को लोन चाहिए तो वो कहां जाएगी? जी आपने तो उसके पास पैसा जमा कर दिया, पर बैंकों को भी पैसे की जरूरत पड़ती हो तो, तो वो जाएंगी रिजर्व बैंक के पास। ठीक है, सेंट्रल बैंक को माना गया लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट, मतलब सबसे लास्ट ऑप्शन है किनके लिए, कमर्शियल बैंक्स के लिए। कौन? आरबीआई। आरबीआई ने अगर मना कर दिया कमर्शियल बैंक को पैसा देने से तो कमर्शियल बैंक तो बर्बाद हो जाएंगी, यस बंद हो जाएंगी। आइए और फंक्शंस जानते हैं सेंट्रल बैंक का। क्रेडिट कंट्रोल, अर्थात बाजार में मनी सप्लाई को काबू करना, मनी को कंट्रोल करना। अगर देश में पैसे की सप्लाई काबू हो गई, लोन काबू में आ गया, जी समझ लीजिए पूरी इकॉनमी आपके काबू में आ गई। तो सेंट्रल बैंक क्या करती है, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव प्रोग्राम चला करके लोन ग्रांटिंग कैपेसिटी को कंट्रोल में कर लेती है, कमर्शियल बैंक्स को काबू में रख लेती है और हेल्प करती है स्टेबिलिटी मेंटेन करने में, फॉरेन एक्सचेंज को काबू कर लेती है। क्योंकि अगर किसी भी देश में अगर प्राइसेस बहुत हाई हो जाएंगी, महंगाई और बढ़ जाएगी, देश बर्बाद हो जाएगा। और घट जाएगी, अच्छा घट जाएगी तो आपको क्या लगता है फायदे में आएगा क्या? जी नहीं, याद रखिएगा डेप्रिसिएशन होना, फॉल इन दी प्राइसेस होना भी देश में बर्बादी का कारण है, क्योंकि इंडस्ट्रीज बर्बाद हो जाएंगी, उनका लॉस हो जाएगा ना बच्चे, इसीलिए तो मेंटेन करता है कमर्शियल बैंक्स को, यस, और इकोनॉमी को एज स्टेबिलिटी लाने में। और क्या फंक्शन करता है? कस्टोडियन अर्थात गार्जियन है। जितने भी विदेशी मुद्रा हमारे जब इसमें आ रही है, डॉलर, पाउंड, येन, लीरा, जो भी, सबको ये अकेले जमा करके रखता है। सारे गोल्ड का रिजर्व, सारे फॉरेन एक्सचेंज का रिजर्व, दूसरे देश की करेंसी का रिजर्व आरबीआई के पास होता है। सर कैसे होता है? तो कोई भी एक्सपोर्टर अगर देश में से एक्सपोर्ट कर रहा है तो उसका सारा रिजर्व, उसका सारा विदेशी मुद्रा, जी हाँ, उसका सारा विदेशी मुद्रा हमारे ही आरबीआई में जमा होता है, ठीक है। उसके बदले उसको इंडियन रुपी मिल जाता है। और क्या करता है? मेंटेनेंस ऑफ एक्सचेंज रेट, अर्थात डॉलर या दूसरी करेंसी का रेट, फॉरेन करेंसी का रेट मेंटेन करना। एक एग्जांपल से समझाऊं, जैसे कि लेट अज्यूम करते हैं कि वन डॉलर, जी वन डॉलर की कीमत है लेट से सेवेंटी फाइव रुपीज, मैंने लिख दिया वन डॉलर की कीमत है लेट से सेवेंटी फाइव रुपीज, इसी के अप्रॉक्सीमेटली आसपास है। तो ये जो प्राइस है इसे एक्सट्रीमली हाई या लो ना होने देना। अगर वन डॉलर की कीमत अचानक वन हंड्रेड रुपीज हो जाएगी तो भी देश बर्बाद हो जाएगा। जी ठीक सुना आपने, देश बर्बाद हो जाएगा और उल्टा भी हो जाएगा। वन डॉलर की कीमत बहुत लो हो जाएगी, अचानक फिफ्टी रुपीज हो जाएगी तो भी बर्बादी आ जाएगी। तो ये दोनों को क्या करता है, ऐसा नहीं होने देता है। क्या करता है, इस एक्सचेंज रेट पे, एक्सचेंज रेट मतलब the rate at which the currency of one country is exchange for another is called as exchange rate, ठीक है। तो हमारी होम करेंसी को फॉरेन करेंसी के मुकाबले काबू में रखता है, मेंटेन करता है स्टेबिलिटी की, ताकि फॉरेन ट्रेड आसानी से किया जा सके, ताकि फ्लो ऑफ फॉरेन इन्वेस्टमेंट देश में आ सके। चलो आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं कमर्शियल बैंक्स के फंक्शंस के बारे में। मतलब वो बैंक्स जिसमें आप और मैं जाते हैं, वो बैंक्स जिसमें आम जनता अकाउंट खुलाती है। तो एक एग्जाम्पल मैंने आपके लिए स्क्रीन पर रखा हुआ है, एस बी आई। चलिए फंक्शंस जानते हैं। सबसे पहला फंक्शन है इन बैंकों का, लोगों से डिपॉजिट लेती है। जी कमर्शियल बैंक्स जैसे एस बी आई हो गई, पंजाब नेशनल बैंक हो गई, ये पब्लिक से पैसा लेती है क्योंकि इस पैसे को वो इन्वेस्ट कर देती है या लोन दे देती है। किनको लोन देती है? अरे भाई आपको ही घर बनाना है, होम लोन ले लो, आपको नई कार खरीदनी है, कार लोन ले लो, और या तो या तो इंडस्ट्रीज को। तो पीपल डिपॉजिट करते हैं क्योंकि उनको मालूम है यहां पे पैसा सेफ है और प्लस ब्याज भी मिलने वाला है, इसीलिए लोग डिपॉजिट करते हैं। और क्या करती है? लेंडिंग मनी करती है, मैंने बताया था, लोन्स देती है फार्मर्स को, बिजनेसमैन को, आर्टिशियंस को। तो एक लोन का एग्जांपल है जैसे ओवरड्राफ्ट। अब ओवरड्राफ्ट ये एक तरह का अरेंजमेंट होता है जो सिर्फ Current अकाउंट को मिलता है। Current अकाउंट किनके पास होता है? बिजनेसमैन के पास होता है। इनको ये अलाउ करती है पैसा विड्रॉ करने के लिए, कितना? कुछ सर्टन लिमिट तक। बैंक उनकी लिमिट तय कर देती है कि इतना पैसा वो विड्रॉ कर देंगे और एक शॉर्ट पीरियड के अंदर ही, यस यूजुअली एक साल के अंदर ही उनको रिटर्न भी करना होता है। ओवर ड्राफ्ट अर्थात ओवर पैसा निकाल लेना, जितना अकाउंट में उससे अधिक निकाल लेना। दूसरा होता है सीसी। सीसी हाँ कैश क्रेडिट भाई। तो बैंक्स क्या करती है, कैश लोन्स भी देती हैं अपने फर्म्स को जी, बट शर्त में क्या करना पड़ता है, उनको एक गिरवी रखना पड़ता है, कोई अपना प्रॉपर्टी गिरवी करनी पड़ती है, जैसे जमीन के कागज वागज, हाँ हाँ गिरवी कर तब लोन देती है। हाँ मैं लिख दे रहा हूं गिरवी, गिरवी, गिरवी लिख दिया मैंने, है ना, गिरवी। जमीन जायदाद कुछ गिरवी कर दो या गारंटी ले लो तो बैंक आपको लोन दे देती है। ये भी बड़ा कॉमन है आजकल। Deposits, sorry discounting of bills. अच्छा, बिजनेसमैन को बहुत सारे बिल्स मिलते रहते हैं जिनका पेमेंट उनको बाद में मिलने वाला होता है, तो उन बिल का पेमेंट वो तुरंत दे देती है उनको। हाँ, जब एक बिजनेसमैन ने उधार बेचा, लेट से टाटा ने उधार बेचा 100 करोड़ का रिलायंस को, एग्जाम्पल है, टाटा ने बेच दिया। अब टाटा को पैसे अभी चाहिए, पर रिलायंस कह रही है पेमेंट तो भैया 3 महीने बाद देंगे आपको। तो इस बिल को वो क्या करेगी, बैंक के पास जाएगी टाटा कंपनी और अभी ही इसको डिस्काउंट करा लेगी, अर्थात अभी ही इसके बदले पैसा ले लेगी। ठीक है, इससे क्या होगा, टाटा कंपनी को पैसे तुरंत मिल जाएंगे, बैंक उसमें कुछ चार्ज काट के टाटा कंपनी को तुरंत पैसे दे देगी। हो गया डिस्काउंटिंग। और क्या तरीके हैं, लोन्स एंड एडवांसेस दे देती है, अर्थात इसमें लमसम पैसा दे देती है बोरोवर्स को, एक फिक्स टाइम पीरियड के लिए पैसा दे देती है। तो इन सब तरीकों से, इन चारों तरीकों से बैंक क्या करती है, लेंडिंग कर सकती है। बैंक एजेंट भी होती है हमारी। एजेंट, हाँ, मेरा ऑर्डर मानती है बैंक, मेरे एजेंट की तरह काम करती है। जैसे मैं अपनी बैंक को काम दे दूं, मैं मैं मतलब मैं और आप, अगर क्या तुम्हारा अकाउंट है क्या बैंक में? नहीं है तो प्लीज अपना अकाउंट जरूर खुलाओ और आप बैंकों में भी जरूर जाइए जी। रियल लाइफ में जो देखेंगे करेंगे वो शायद कभी नहीं भूलेंगे। ठीक है, कभी भी मौका मिले जब थोड़ा सा कोविड सिचुएशन नॉर्मल हो तो प्लीज जरूर जाएं अपने पेरेंट्स के साथ, अपने गार्जियंस के साथ, बैंकों को देखें, क्लोजली वॉच करें क्या हो रहा है वहां एक्टिविटी में, कैसे आपके पेरेंट्स जमा कर रहे हैं डिपॉजिट, कैसे निकाल रहे हैं। इससे बड़ी सीख कहीं नहीं मिलेगी। Practical knowledge is the best. चलो एजेंसी फंक्शन के बारे में बता रहा था। तो बैंक हमारी एजेंट होती है, बैंक हर कस्टमर की एजेंट है, मैं उनका कस्टमर हूं। बैंक हमारे लिए पैसे कलेक्ट कर सकती है। हम बोल देंगे बैंक को कि मेरा बिल कलेक्ट कर लो, मेरे प्रोमिसरी नोट, मेरे हुंडी कलेक्ट कर लो, तो मेरे बदले मेरी पार्टी से जाके कलेक्ट कर लेगी। क्या उनके पास जाएगी? जी नहीं, उनको बस वो क्या करेगी, उनके अकाउंट से पैसा ले लेगी, मेरे बदले पेमेंट कर सकती है। यस, हम अपनी बैंक को ऑर्डर दे सकते हैं कि मेरे लोन का इंस्टॉलमेंट पे कर दो, मेरे घर का रेंट पे कर दो, मेरे बिजली का बिल पे कर दो, मेरे बच्चों की फीस जमा कर दो। हाँ, ये भी बैंक करती है। ऐसे कोई भी काम आपकी बैंक कर सकती है।
और क्या कह सकते हैं जी, बैंक को आप ऑर्डर दे सकते हैं कि वो आपके बदले शेयर्स, डिबेंचर्स और सिक्योरिटीज को खरीद और बेच सकते हैं। बैंक को आप इंस्ट्रक्शन दे दीजिए कि मेरे लिए आप गवर्नमेंट बॉन्ड खरीद लो, रिलायंस के शेयर खरीद लो, बेच दो, सब करती है बैंक। और बैंक क्या करती है? बैंक ट्रस्टी के रूप में काम करती है या एग्जीक्यूटर के रूप में। सर ये ट्रस्टी क्या होते हैं? ट्रस्टी मतलब होता है कि कुछ लोग मरने के बाद बैंक को अपनी संपत्ति का, अपनी बिल्डिंग, अपने घर मकान का ट्रस्ट बना देते हैं, होल्डर बना देते हैं, वही उसको क्या करेगी, चलाएगी। हाँ, ऐसा होता है सच में। और क्या बैंक फंक्शन करती है, याद रखिएगा जनरल यूटिलिटी फंक्शन है। अच्छा, एजेंसी फंक्शन जो है बैंक सिर्फ और सिर्फ किसको देती है? अपने कस्टमर्स को देती है, अर्थात जिनका बैंक में अकाउंट है। मेरा और आपका अकाउंट है फॉर एग्जांपल, तो ये फंक्शन मेरे लिए, पर ये जनरल यूटिलिटी फंक्शन सबको देती है। जनरल है इसका मतलब इसका अकाउंट है या नहीं है, होगा तो भी देगी, नहीं तो सबको दे सकती है। जनरल यूटिलिटी फंक्शन है, सबके लिए है। जैसे इशूइंग क्रेडिट इंस्ट्रूमेंट, बैंक के पास पावर होता है कि वो लेटर ऑफ क्रेडिट जारी कर सकती है, draft बना के दे सकती है, ट्रेवलर चेक बना के दे सकती है। क्या कहा? draft और ट्रेवलर चेक का मीनिंग नहीं मालूम है? अभी चिंता मत करो, अभी आगे बताऊंगा। हाँ, इस टॉपिक के बाद है, इसीलिए मैंने कहा था पूरे वीडियो में अंत तक बने रहो मैं Superstars. draft और ट्रेवलर चेक के बारे में डिटेल बताता हूं, अभी अगला टॉपिक भी है इसके बाद। ये लेटर ऑफ क्रेडिट क्या होता है? इंटरनेशनल जब बिजनेस कर रहे होते हैं, हाँ, जब वर्ल्ड ओवर हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो मुझे डर होता है कि इंपोर्टर मुझे पैसा नहीं देगा तब क्या होगा, तो उस केस में उसकी बैंक से लिखवा लेते हैं क्या, गारंटी कि वह मुझे पैसा देगा, नाम है लेटर ऑफ क्रेडिट। ठीक है, और क्या करते हैं? अंडरराइटिंग कैपिटल इश्यूज। बैंक क्या करती है? शेयर डिबेंचर बेचने वाली कंपनियों की जिम्मेदारी ले लेती है, उनका गारंटर बन जाती है। अंडरराइट करना मतलब होता है नीचे बैठ के लिखना, अंडर टेबल के नीचे बैठ के लिख दिए, जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ठीक है, अंडरराइट का मतलब यहां पर है गारंटी लेना, जिम्मेदारी लेना शेयर और डिबेंचर बिकवाने के लिए। अब कोई नई कंपनी अपना शेयर या डिबेंचर मार्केट में बेचना चाहती है तो बैंक्स उनकी जिम्मेदारी लेते हैं कि आप शेयर नहीं बिकेगा तो हम है ना, समझ गए। इससे लोगों में विश्वास जम जाता है ना। और क्या करती है? Safe custody of valuables. Bank आपको लॉकर फैसिलिटी देती है। हाँ, बैंक में जाओ लॉकर ले लो। आपको शायद आपके मदर फादर या आपके फैमिली मेंबर्स ने लॉकर जरूर खुलवाया होगा बैंकों में। आप इसमें घर के डॉक्यूमेंट्स रख सकते हैं, अपने कोई वैल्यूबल चीज रख सकते हैं, सोना हीरा जो भी आपके पास है रख दो, टेंशन मत लेना। और क्या करती है? बैंक एडवाइसेस भी देती है। याद रखिएगा, एडवाइस तो उन्हीं को देगी जो बैंक के पास जाएगा इस एडवाइसेस को लेने के लिए। समझ गए ना? बैंक आपको एडवाइस देगी कि कहां पैसा आप इन्वेस्ट करिए। आइए टाइप ऑफ बैंक अकाउंट्स के बारे में थोड़ा सा जानें, क्योंकि बैंक एक्सेप्टिंग डिपॉजिट लेती है तो कौन कौन से डिपॉजिट एक्सेप्ट कराती है उनके बारे में जानते हैं।
सबसे पहला एफडी, बड़ा कॉमन नाम है, फिक्स्ड डिपॉजिट। इसकी खास बात क्या होती है, ये फिक्स्ड टाइम के लिए होता है, इसमें आप बीच में पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते हैं, हाँ, जब तक कि टाइम पीरियड पूरा पूरा ना हो जाए। अगर आपने डिपॉजिट किया है एक साल का, एफडी लगाई है एक साल रुपए की, एक, एक साल के लिए, तो आपको पैसा एक साल बाद ही मिलेगा। कई बार एफडी को टाइम डिपॉजिट या लॉन्ग टर्म डिपॉजिट कहते हैं। एफडी के साथ खास बात क्या होती है कि सबसे हाईएस्ट इंटरेस्ट बैंक इसी पे देती है, सबसे ज्यादा ब्याज इसी पे देती है। इसमें no cash book, sorry, no cheque book, no passbook. जब एफडी इशू करती है, जब बैंक एफडी देती है तो चेकबुक आपको नहीं देती है, आप चेक किसी को काट के नहीं दे सकते इसके बदले, और न तो कोई पासबुक देती है। इसमें वन डिपॉजिट वन विड्रॉल होता है, एक बार पैसा जमा करो और एक ही बार पैसा निकाल लो। इसीलिए मैंने बोल दिया नो चेकबुक नो पासबुक। याद रखेंगे आप, सेविंग, ये डिपॉजिट अकाउंट मेरे और आपका अकाउंट जी, जो मैंने भी अकाउंट खोला है जी, मेरा भी अकाउंट है बैंक में, हाँ वो सेविंग है। अगर आपका भी है तो सेविंग ही होगा पक्का, पता करके देख लो अपने मम्मी पापा से जी, अपनी या तो पासबुक चेक करके देख लो। ये कैसा अकाउंट होता है? सेविंग अकाउंट की खास बात क्या होती है, इसमें आपको एक मिनिमम अमाउंट हमेशा बैंक में बैलेंस रखना पड़ता है। वो 500 हो सकता है, 1000 हो सकता है, अलग अलग बैंक्स अलग रखती है। और ये सेविंग अकाउंट कोई भी खुलवा सकता है। Yes, middle income, low income सब लोग करा सकते हैं, एनी पर्सन, हाउस वाइफ को भी करा सकती है। इस पे इंटरेस्ट मिलता है बट बहुत हाई इंटरेस्ट नहीं मिलता है, कम मिलता है। इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट है बट कम है। और क्या खास बात है, इसमें चेकबुक और पासबुक दोनों मिलेगी। चेकबुक के लिए मैं लिख दे रहा हूं सीबी और पासबुक के लिए लिख दे रहा हूं पीबी, दोनों बैंक आपको देगी। चेकबुक भी देगी ताकि आप चेक काट सकते हैं, हाँ चेक काटते हैं जिसमें चेक पे साइन कर देते हैं, आप पेमेंट कर सकते हैं किसी को, और पासबुक तो जो आपका रिकॉर्ड बताती है। और आरडी अकाउंट, आरडी मतलब Recurring डिपॉजिट। इसमें कोई भी अकाउंट होल्डर जो चाहता है एक फिक्स्ड अमाउंट, याद रखिएगा एक फिक्स्ड अमाउंट हर महीने जमा करना चाहता है। जैसे कि एग्जांपल है, एक टीचर है, स्कूल में नौकरी करता है, उसको लगता है कि हर महीने मैं 5000 बचा लेता हूं, तो वो फिक्स्ड क्या करेगा, 5000 हर महीने जमा करना शुरू कर देगा। और कितने मंथ के लिए वो उसको डिसाइड करना है जी। तो इसमें जब वो फिक्स्ड टाइम पीरियड बाद उसे पैसा मिलेगा एक साथ, इसमें भी इंटरेस्ट बहुत अच्छा मिलता है। और इसमें मैनी डिपॉजिट्स होता है, डिपॉजिट्स तो आपको बहुत बार करना पड़ता है, पर विड्रॉल एक होता है, क्योंकि आप एक ही बार में पैसा निकाल सकते हो। तो मैंने लिख दिया many deposit but one withdrawal, समझ गया ना, एक बार ही पैसा निकालोगे। अक्सर इसमें क्या होता है, चेकबुक नहीं मिलती है, ठीक है ना, क्योंकि निकालना तो एक ही बार है पैसा। और ये आखिरी टाइप का अकाउंट है जो मैं और आप नहीं खोल सकते।
ठीक सुना, तुम भी नहीं खोल पाओगे, मैं भी नहीं खुलवा पाऊंगा, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ बिजनेस फर्म के नाम से खुलता है। अगर कंपनी का नाम है आपकी टाटा मोटर्स, तो टाटा मोटर्स के नाम से खुलेगा। हाँ, पता करके देख लो, अगर आपके फादर बिजनेस करते हैं तो पक्का उन बिजनेस के नाम से, पापा के नाम से नहीं, पापा के नाम से तो होगा सेविंग अकाउंट, ठीक है, सेविंग डिपॉजिट, और बिजनेस के नाम से अकाउंट होगा Current अकाउंट। ये डिपॉजिट कितनी बार भी जमा कर दो, कितनी बार भी निकाल दो, दिन में दस बार जमा कर दो, दिन में दस बार निकालो, कोई मतलब कोई विड्रॉल डिपॉजिट की कोई लिमिट नहीं है। अक्सर इसमें बैंक इंटरेस्ट नहीं देती है, नो इंटरेस्ट, बल्कि इस पे उल्टा कभी-कभी क्या होती है, सर्विस चार्ज ले लेती है जी, इंटरेस्ट नहीं मिलता है इस पे। हाँ, चेकबुक और पासबुक फ्रीली मिल जाता है, जब चाहिए तब चेकबुक ले लो, जब चाहिए तब पासबुक अपडेट करवा लो, चेकबुक पासबुक बहुत फ्रीली मिल जाता है। तो पर मैंने कहा ना, ये आम आदमी के लिए अकाउंट है ही नहीं, ये ये आम आदमी का अकाउंट है, सेविंग अकाउंट सिर्फ, ठीक है। तो ये हो गए टाइप्स ऑफ बैंक डिपॉजिट्स, कभी नहीं भूलोगे, ये मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं। अगला टाइप है जी, हाँ, operating a bank account. Bank account open करने के लिए आपको यस क्या क्या की जरूरत पड़ती है, पे इन स्लिप की जरूरत पड़ती है। नाम से समझ में आ रहा है, देखो पे इन, इसका मतलब है बैंक में पैसा जमा करने की स्लिप। स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैंने ICICI बैंक का एक पे इन स्लिप लगा रखा है। किस बैंक में है, किस ब्रांच में आपका अकाउंट जमा करना है, इसमें आपके हजार के कितने नोट हैं, 500 के कितने नोट जमा करने हैं, टाइप ऑफ करेंसीज आपको बतानी पड़ेगी, आपका नाम बताना पड़ेगा, ठीक है ना, आपका अकाउंट नंबर बताना पड़ेगा आपको बैंक को, किस अकाउंट में पैसा जमा करना है, बस। तो ये इसमें एक स्लिप आपको भरी हुई मिली होगी, सॉरी भरी हुई स्लिप आप बनाएंगे, एक स्लिप का हिस्सा आपको जमा कर देंगे बैंक में और एक, एक हिस्सा आपको मिल जाएगा, ताकि आपके पास एक काउंटर फॉइल आ जाए। काउंटर फॉइल मतलब एक हिस्सा मिल जाएगा आपको। पे इन स्लिप बस बैंक में पैसा डिपॉजिट करने में मदद करती है। सर ये चेकबुक तो चेकबुक तो एक तरह की प्रिंटेड बुक होती है जिसमें यूजुअली आपका नाम लिखा होता है, आपका अकाउंट नंबर लिखा होता है। आप इसको पेमेंट के रूप में, यस, चेक की बुक समझ जाओ, चेक की एक छोटी सी बुकलेट होती है जिसमें पंद्रह बीस पच्चीस अलग अलग size of cheques, number of cheques होते हैं, ठीक है। आप किसी भी को पेमेंट कर सकते हो, चेक काट के दे सकते हो। और पासबुक क्या होती है? पासबुक वो बुक है, वो कॉपी है जिसमें कस्टमर का अकाउंट है, बैंक में मेरे हिसाब किताब, बैंक में मैंने कितना जमा किया है, बैंक में मैंने पैसे कितना निकाला है, मुझे किसी दिन चेक करना है कि मेरे पास बैंक में अभी कितना पैसा बचा है, कुछ नहीं, पासबुक को देख लो। तो पासबुक एक तरह का क्या है, मेरे और बैंक के बीच में जितने भी ट्रांजैक्शन हुए हैं उसको शो कर दिया। आइए Advantages of bank account जानें। इसीलिए मैंने कहा था अकाउंट जरूर खुलाओ, पैसे की सेफ्टी करता है। मैंने बताया था बैंक से पैसा अगर खोएगा भी, चोरी भी होगा, मान लेते हैं डाकू पड़ जाए बैंक, डाका पड़ जाए बैंक में, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका पैसा सेफ है।
पेमेंट फैसिलिटी, यस, पैसा आप कहीं भी पे कर सकते हो, ट्रांसफर करा सकते हो, दिल्ली, बॉम्बे, अमेरिका, जापान, कहीं भी पेमेंट आपके बैंक अकाउंट से हो सकती है। बैंक में पैसा कलेक्ट भी कर सकते हैं। आप रहते भली अपने शहर बनारस, लखनऊ, कानपुर, कहीं भी रहते हो, वर्ल्ड ओवर से कहीं से भी उस अकाउंट में पैसा कलेक्ट करा सकते हो, मंगवा भी सकते हो। बैंक में आपको बचत करने की आदत हो जाती है। बैंक में जा करके पैसा जमा करने से आप सेविंग सीखते हो, बचत करना सीखते हो, फिजूल खर्ची से, वेस्टफुल एक्सपेंडिचर से बचते हो। bank account होगा तो लोन मिलना भी आसान हो जाएगा, एडवांस मिलना भी आसान हो जाएगा, और तो और बैंक आपको लॉकर फैसिलिटी देती है। जी, आप जब चाहे तब अपने लॉकर में अपने घर का कीमती गहने, जेवरात, हाँ, डॉक्यूमेंट्स रख सकते हैं। और बैंक आपके क्रेडिट हिस्ट्री तैयार करती है। नहीं सुना है ना? जी हाँ, क्रेडिट इंफॉर्मेशन आपका तैयार करती रहती है। इसी बेसिस पे, आपके अकाउंट के बेसिस पे आपको फर्दर जज किया जाता है कि आपको और लोन्स मिलेंगे कि नहीं। जी, आपकी क्रेडिट हिस्ट्री बैंक बना लेती है आपके पैसे जमा करने और विड्रॉल करने के हिसाब से। समझ गया ना? ये फर्दर आपको हेल्प करता है बैंक बिजनेस आगे लोन लेने में। When can a bank refuse? तो आपका चेक है, आपने किसी को चेक से पेमेंट कर दिया है, ठीक है, तो क्या बैंक आपका चेक रोक सकती है, पेमेंट नहीं करेगी? की हिम्मत, चलो आओ जाने कब कब उसकी इतनी हिम्मत आ जाएगी कि वो आपके ही चेक को रोक दे। आपके पास पैसे हैं बैंक में तो भी रोक दे, तो, तो नहीं होना चाहिए। पढ़ाओ, जानते हैं कब कब ऐसा कर सकती है। When the funds to the credit of drawer are not sufficient. पहला केस तो आपके पास फंड है ही नहीं, आपके पास फंड ही नहीं है, आपने आपके अकाउंट पे रखे दस हजार हैं और आपने चेक काट के दे दिया बारह हजार का, हाँ, आपने चेक काट के दे दिया है ट्वेल्व थाउजेंड का। अरे भाई कहाँ से कटेगा, कहाँ से पैसा मिलेगा? अकाउंट में तो दस हजार रखा है ना, तो इसको बैंक तो रिफ्यूज कर सकती है। और यहाँ तो चेक पोस्ट डेटेड है, पोस्ट डेटेड मतलब होता है फ्यूचर डेटेड। हाँ, अभी चल रहा है फॉर एग्जाम्पल कि थर्टी फर्स्ट जनवरी और आपने चेक जो काटा है वो है टेंथ फरवरी का, तो आज कैसे बैंक पेमेंट कर देगी? चेक लेके आना, टेंथ फरवरी को लेके आना, समझ गया ना? तो जिस डे का चेक होगा उसी दिन कर सकते हो आप, ठीक है ना। और यहाँ तो चेक स्टेल हो गया हो। सर स्टेल शब्द का मतलब क्या होता है? स्टेल का मतलब वैसे तो बासी होता है, बासी पुराना हो गया बहुत ज्यादा, और कितना पुराना? तीन मंथ से पुराना। जैसे एग्जाम्पल है कि आज है थर्टी फर्स्ट जनवरी, ध्यान से सुनिएगा, आज है थर्टी फर्स्ट जनवरी, थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी टू। अगर कोई थर्टियथ अप्रैल तक, देखिए तीन महीना हो गया पूरा, थर्टियथ अप्रैल तक आ जाएगा बैंक में चेक लेकर के, तो बैंक उसको पैसा दे देगी। देखिए थ्री मंथ हो गए हैं, ठीक है ना। पर जैसे ही कोई इसके बाद पहुंचेगा इसी चेक को लेकर के, जैसे मैंने किसी को आज चेक काट के दिया, आज है थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू और वो पहुंचा मई के टेंथ तारीख को, टेंथ मई को, तो क्या बैंक उसको चेक का पैसा देगी?
अरे लाइक नहीं दिखा रहा हूं, ठेंगा दिखा रहा हूं। ठेंगा मतलब नहीं देगी, है कि नहीं है, क्योंकि तीन महीने से ज्यादा हो गया। ठीक है, तो तीन महीने बाद चेक क्या हो जाता है, स्टेल हो जाता है। अच्छा, when the drawer has stopped payment, या तो मैं ही, ड्रॉअर मतलब जिसने चेक काटा है, हाँ जिसने चेक इशू किया उसने ही बैंक को मना कर दिया कि मेरे पेमेंट्स जो चेक के रुकवा दीजिए आप, तो बैंक पेमेंट करना नहीं करेगी। याद रखना पेमेंट चेक, चेक के कैश होने से पहले ही रुकवाना पड़ेगा। कोई पैसा एनकैश करा के ले जाएगा, चला जाएगा, तब आप नहीं रुकवा पाओगे। और या तो चेक को किसी ने अल्टर कर दिया है, अल्टर मतलब चेंज कर दिया है, चेक में आपकी साइन या आपका नंबर को किसी ने छेड़ने की कोशिश की है। हाँ, अल्टर मतलब मैंने चेक लिख दिया, चेंज लिखना था मुझे, हाँ किसी ने उसमें क्या कर दिया है, छेड़छाड़ कर दी है, डेट या कोई अल्ट्रेशन किया है। याद रखिएगा ये गड़बड़ बात है, इलीगल बात है, किसी का चेक को छेड़ना, उसकी साइन या अमाउंट के साथ छेड़छाड़ करना। और last, when the cheque is mutilated, mutilated मतलब कटा पिटा, जी कट पिट लगा दो भाई, चेक को काट दो, फाड़ दो, टीयर कर दो, तो उस केस में चेक क्या करेगी, बैंक पास नहीं करेगी। बैंक के पास पावर है कि वो चेक को रिफ्यूज कर सकती है। ठीक है, याद रखना बैंक का चेक रिफ्यूज होना is also called as dishonour. क्या? हाँ, डिसऑनर और चेक, डिसऑनर और चेक एक क्राइम है, याद रखिएगा। सही सुना आपने, चेक के डिसऑनर पर आपके खिलाफ लीगल केस भी बनता है। चलो last topic of the day देखने जा रहे हैं, यस, Bank draft और लास्ट में ट्रेवलर्स चेक। तो जैसे कि Bank draft, जिसको हम डिमांड draft के नाम से जानते हैं, मैंने स्क्रीन पे एक इमेज भी लगा रखी है, देखिए हाईलाइट कर रहा हूं डिमांड draft जी। तो डिमांड draft क्या होता है? ये भी एक टाइप का चेक होता है जो एक बैंक अपनी दूसरी ब्रांच या किसी दूसरे बैंक के फेवर में बनवाती है और उसमें पार्टी का नाम लिख देती है। जैसे ऑन डिमांड टू, ये पार्टी का नाम लिख दिया और कितना पेमेंट करना ये कर दिया। तो डिमांड draft जिनके पास बैंक में अकाउंट नहीं है उनको भी बैंक बना के दे सकती है। डिमांड draft का मतलब है कि ये पैसा तब मिलेगा जब आप उसको डिमांड करोगे, अर्थात जो ये ड्राफ्ट लेके बैंक पहुंचेगा उसको इसका पैसा मिलेगा, इसीलिए इसका नाम डिमांड draft रखा है। सेफ क्यों माना गया? अक्सर कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज क्या करते हैं आजकल, बच्चों से क्या मांगते हैं, चेक नहीं मांगते हैं फीस के रूप में। हाँ, बहुत बहुत कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज ऐसा कर रही हैं, वो बच्चों से कहते हैं मुझे डिमांड draft दे दो यूनिवर्सिटी के नाम पर। इट इज सेफ क्यों? क्योंकि it is the amount is credited to the person. या पैसा हाथ में नहीं मिलता है, जिसके नाम से डिमांड draft है, यहाँ पे है ना कॉम डी के, तो पैसा कॉम डी के के ही अकाउंट में जाएगा और किसी के अकाउंट में नहीं जाएगा।
समझ गए ना? जिस पार्टी का नाम लिखा होगा उसी के अकाउंट में जाएगा। इसमें आपको फॉर्म जमा करना पड़ता है, फॉर्म जमा करने के साथ आपको बताना पड़ता है कितना डिमांड draft, कितने रुपए का डिमांड draft लगना है। बैंक इसमें अक्सर कुछ कमीशन चार्ज करती है डिमांड draft बनाने पे। हाँ, बैंक इसमें कुछ चार्ज लेती है, आपको कुछ कमीशन लेती है, और डिमांड draft आप पोस्ट के द्वारा या कुरियर के द्वारा उस पार्टी को भिजवा सकते हो। अगर आप बाय हैंड पहुंचना चाहते हो तो भी कर सकते हो। वो पार्टी जिसके नाम से आपने डिमांड draft बनाया है वो जब अपने अकाउंट में इसको जमा करेगी, उसके अकाउंट में पैसा आएगा, उसको भी कैश नहीं मिलेगा। क्लियर? बहुत सेफ है, पैसा आपके अकाउंट से कट के उसके अकाउंट में चला जाएगा। आपकी बैंक ने उसकी बैंक को पैसा दे दिया। चलिए लास्ट टॉपिक जानते हैं, ट्रैवलर चेक। जो लोग घूमते हैं, ट्रैवलिंग करते हैं, हाँ, और उन्हें डर है कि पैसा कहाँ लेके जाए इतना सारा, रास्ते में चोरी चकारी का डर है, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वो अपने पैसे को अपनी बैंक में जमा कराएं और साथ में उनसे ले लें ट्रैवलर्स चेक। जी, एग्जाम्पल के रूप में कोई अमेरिकन नागरिक है, let's say, let's say John, John America से इंडिया आना चाहता है, ठीक है, जॉन यूएसए से इंडिया आना चाहता है, कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पे अपनी बैंक में 2000, चलो और बड़ा कर देते हैं, 20,000 डॉलर उसने जमा करा दिया और 20,000 का क्या कर दिया, ट्रैवलर चेक ले लिया। हाँ, ट्रैवलर चेक ले लिया अपनी बैंक से और टेंशन फ्री होके इंडिया आ गया। अब इंडिया आने के बाद जहां उसको पैसे खर्चे करने होंगे, ये जो ट्रैवलर चेक है इंडिया में उस होटल को या उस रेस्टोरेंट को जहां पेमेंट करनी है वहां ही जमा कर देगा, खत्म। पैसों की जरूरत है, अपने ही जाएगा, चेक लेकर के बैंक काउंटर पे खड़ा हो जाएगा, पैसा इंडियन करेंसी में उसको मिल जाएगा। तो ट्रैवलर चेक इजी हो गया। अब उसको पैसों की चोरी होने का डर नहीं है, कोई लूट लेगा तो कोई डर नहीं है, क्योंकि जब तक वो साइन करेगा नहीं पैसा मिलेगा नहीं, ठीक है ना। अपने ही फंड में पहले पैसा जमा किया अपने बैंक अकाउंट में और जितने की जरूरत थी उतने रुपए का ट्रैवलर चेक इशू करवा लिया। अब इससे ज्यादा पैसा भी बैंक से नहीं निकलेगा। 20,000 का ट्रैवलर चेक लिया है तो 20,000 ही डॉलर निकल पाएंगे। तो इस तरीके से हम लोग ने फिनिश कर दिया आपका ये important chapter bank and banking transaction. और आपने यस कह दिया है, लाइक लगा दिया है, तो मेरा यस मेरा मोटिवेशन हो जाता है। और आपके लाइक, आपके कमेंट्स और मैं जो आपसे क्वेश्चन पूछता हूं उसको जरूर जरूर दिया करिए, ताकि मेरे और आपके बीच में टू वे कम्युनिकेशंस बना रहे। Thank you and love you and God bless you. मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए और बेहतरीन से बेहतरीन कंटेंट लाता रहूं। See you and bye, happy learning.